नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? सारे बच्चों का मोस्ट वेलकम है, स्वागत है, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। तो आइए क्लास को स्टार्ट करते हैं। और जैसा कि आप सारे बच्चे बहुत अच्छे से एक चीज़ ये जानते हैं कि हर साल परीक्षा में आपके जी प्रीलिम्स की बात करें, चाहे आईएएस की चाहे आपके स्टेट पीसीएस की, दो तीन प्रश्न आपके मैपिंग आधारित अर्थात मानचित्र से होते हैं। लेकिन हम पूरा मैप पूरे वर्ष पढ़ते हैं, क्लास के अंदर भी पढ़ते हैं, शायद हम ये बात भूल जाते हैं कि मैपिंग आधारित प्रश्न बेसिकली बनते हैं तो कैसे बनते हैं, शायद इसकी जानकारी हमें कम होती है। हालांकि अगर जो बच्चा जानता होगा ये वो समझता है कि जो भी प्रश्न आपके मैपिंग आधारित बनते हैं, अधिकांश प्रश्न आपके वो होते हैं जो न्यूज़ में या चर्चा में रहते हैं, उन्हीं को आधार बनाकर आपके एग्जाम में पूछता है। तो इसी कड़ी में आज हम बेलारूस, यूक्रेन और रूस तथा मालदोवा को भी कवर करेंगे, क्योंकि अभी मैं न्यूज़ देख रहा था तो उसमें देखा कि रशिया और बेलारूस के बाद चूंकि जो है आपस में एक तरीके जमता है, तो बेलारूस के राष्ट्रपति अपने अधिकारियों को समझाते हुए उन्होंने मालदोवा की तरफ इशारा कर दिया बाई मैप। तो इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं ये संकेत मिल रहा है कि मालदोवा पर भी एक बार ये लोग अटैक करेंगे। तो वो अलग हिस्सा है, अटैक होगा क्या होगा कैसे होगा वो हमारी क्लास का हिस्सा नहीं है, बट हमारी क्लास का हिस्सा ये है कि वहां से जो प्रश्न बनने वाले हैं वो किस टाइप बनेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि रशिया आपका, यूक्रेन, यूरोपियन कंट्रीज और इसके साथ साथ आपका जो है कौन सा, यूक्रेन एंड बेलारूस, यहाँ पर आपके जो भी ओशियंस हैं, जो भी रिवर्स हैं, जैसे अभी आपने देखा होगा न्यूज़ में ये चीज़ थी कि यूक्रेन के जो यूक्रेन के जो आर्मी है उसने रशिया के हेलीकॉप्टर को मार गिराया और वो जो है नीपर नदी में जाकर के गिरा। तो अब ये प्रश्न वहां से बनेगा, जो एग्जामिनर है वो न्यूज़ को देखता है, वो पढ़ता है, करंट अफेयर को आधार बना करके वहां से आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछेगा, प्रश्न पूछेगा। तो सवाल यही उठता है कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा, क्या हमको वहां से इंपॉर्टेंट है जो पूछा जा सकता है उसी के विषय में। और ये मतलब 99.999% ये तय है कि यहाँ से एक दो प्रश्न आना एकदम निश्चित है। तो इसीलिए आज की क्लास में हम लोग जो है उसी को आधार बना करके क्या करेंगे, कवर करने वाले हैं।
ठीक है, प्रणाम प्रीति, सारे बच्चों को भाई मोस्ट वेलकम है। संदीप कौर, यहाँ पर हम लोग आज जो चीज देखने वाले हैं, सबसे पहले तो आइए हम देख लेते हैं, आपके लिए कुछ सूचना दे देता हूं, उसके बाद क्लास को स्टार्ट करते हैं और जो चीजें हमने बताया कि हम लोग ये पढ़ेंगे उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, सबसे पहले चीज आप लोग जानते हैं कि 10 तक हमारा बैच चल रहा है और 10 तक कॉम्बो है। 10 तक कॉम्बो का मतलब इसमें यूपीपीसीएस भी मेंशन है और इसमें आपका एनसीईआरटी भी मेंशन है। और कल आप देखेंगे आरओ आरओ का रिजल्ट आ गया, जिनका हुआ उनका बहुत बहुत मोस्ट वेलकम है, स्वागत है, शुभकामनाएं है भविष्य के लिए। और ना हार में ना जीत में, किंचित नहीं भयभीत में, कर्तव्य पथ में जो मिला ये भी सही वो भी सही। इंसान कभी जीत हारता नहीं है, या तो जीतता है या तो सीखता है। यानी कुछ लोग जीत गए और कुछ लोगों को सीख मिल गई कि आगे किसी एग्जाम के लिए हमको अपने आप को कैसे तैयार करना है। जो बच्चे फाइनल रिजल्ट में नहीं आउट हुए उनके लिए भी शुभकामनाएं आगे तैयारी करने और भविष्य को अपने बेहतर बनाने के लिए। तो बेसिकली हम बात कर रहे थे यूपी पीसीएस प्लस एनसीईआरटी की। तो यूपी पीसीएस एनसीईआरटी का जो बैच है उसका नाम है कॉम्बो। आप जानते हैं कि वर्तमान में इस पे आपका इस पर ऑफर चल रहा है और ऑफर वो कितना है तो आप देख सकते हैं पीसीएस 50 का ऑफर है। आप इस पीसीएस 50 ऑफर के माध्यम से 50% का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं और आप चौंतीस सौ निन्यानवे रुपये में ये बैच ले सकते हैं। हालांकि इसकी जो फीस है वो छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। कितनी है? छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। उसके बाद फिर आपका 10 तक एनसीईआरटी अलग-अलग भी चल रहा है। आप चाहे तो एनसीईआरटी को अलग से ले लें और चाहे आप तो उसको अलग से ले लें, ठीक है ना। यहाँ पर जो चीज हमको देखने को मिलेगी कि एनसीईआरटी जो आपका 10 तक बैच है इसकी टोटल फीस है आपका उनतालीस सौ निन्यानवे रुपए। उनतालीस सौ निन्यानवे रुपए फीस में आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। यदि आप पीसीएस 50 कोड यूज करते हैं तो ये आपको 1999 में मिल जाएगा। इसके लिए आपको करना क्या है, हमारा एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करना होगा। एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप, ये एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप जो है कहां पर अवेलेबल है? एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप आपका अवेलेबल है कहां पर? <clears throat> प्ले स्टोर पर। बहुत छोटा सा 12 एमबी का ऐप है, मतलब आप अंदाजा लगाइए 12 एमबी का। और सबका ऐप देखेंगे, किसी का 70 एमबी, किसी का 60 एमबी, किसी का 40 एमबी, जोमेटो का कोई भी मतलब ऐप हो, लेकिन हम लोगों का जो ऐप है बहुत छोटा सा है ताकि हमारे बच्चों को एमबी कम खर्च हो और वो आसानी से डाउनलोड कर लें, ठीक है, क्योंकि बड़ी क्लासेस होती हैं। तो इसकी जो टोटल आपकी फीस है वो क्या, क्या है आपका उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये है। इसके बाद फिर हम लोग देखते हैं 10 तक यूपी पीसीएस, इसकी भी सेम वही चीज है, टोटल फीस उनतालीस सौ निन्यानवे है अगर आप सेपरेट अलग से लेते हैं, और उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये में आप ये प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप पीसीएस 50 कोड का यूज करते हैं आपको 50% का क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी ये क्लासेस प्रॉपर पूरे तरीके से 8 घंटे की, 8 घंटे डेली ये क्लास एप्लीकेशन पर चल रही है, आप वहां जाइए और इसको ज्वाइन कर सकते हैं।
ठीक है, बाकी आप जानते हैं कि एक मिशन 1000 सिलेक्शन का, मिशन 1000 सिलेक्शन आपका लेके आ रहे हैं। कब? मिशन 1000 सिलेक्शन हम लोग लेके आ रहे हैं 5 मार्च को सुबह 11 बजे। 5 मार्च सुबह 11 बजे मिशन 1000 सिलेक्शन के साथ जुड़िएगा और जुड़ करके लाभ लीजिएगा, ठीक है ना। तो 5 मार्च को सुबह 11 बजे आप आइए। आज 3 तारीख हो ही गया है, कल 4 है, फिर उसके बाद 5 आएगा 2 दिन के बाद, ठीक है। तो 5 तारीख को इसके साथ जुड़िएगा। आज की क्लास में इसके साथ साथ आपको पता है कि हमारा ज्योग्राफी ऑप्शनल चल रहा है। क्या कर रहा है, क्या चल रहा है? ज्योग्राफी ऑप्शनल। और ज्योग्राफी ऑप्शनल में हमने आपको बताया था ना कि बहुत ज्यादा इसमें अपॉर्चुनिटी है, बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी है। मतलब ज्योग्राफी ऑप्शनल में आप करंट अफेयर पढ़ते हैं, भू राजनीति जैसे यूक्रेन और रशिया का मामला है, तो इसमें भू राजनीति का क्या मकसद है, मतलब क्यों कहा जाता है कि रशिया के लिए करो या मरो की स्थिति है, यानी रशिया या तो युद्ध हार जाएगा या तो युद्ध जीत जाएगा, लेकिन वो पीछे नहीं हटेगा। उसके पीछे कारण क्या है? आप कहेंगे भूगोल उसके लिए जिम्मेदार है, भूगोल भौगोलिक कारक ही उसके लिए जिम्मेदार है और उसको हम लोग बोलते हैं जियोपॉलिटिक्स या भू राजनीति बोलते हैं। भू राजनीति के तहत ही अमेरिका रशिया को लगभग पूरी तरफ से घेर लिया है, केवल उसके लिए वही एक रास्ता बचा है जिसका नाम है यूक्रेन। अब ऐसी कंडीशन में वो बौखलाया हुआ कि अगर ये भी क्या हो गया, नाटो के साथ मिल जाएगा तो, तो पूरा रास्ता हमारा ब्लॉक हो जाएगा, राष्ट्रों की सेना हमारे मुंह पे आके खड़ी हो जाएगी और जब भी किसी तरह का कोई कॉन्फ्लिक्ट हमारा होगा हम पर चढ़ाई करके मॉस्को पे तुरंत पहुंच जाएगी और हमारी जो कह सकते हैं वजूद है वो वजूद ही खत्म हो जाएगा। तो वो क्या है, उसके वजूद की लड़ाई है। इसके पीछे कारण क्या है, भू राजनीति। तो ये सारी चीजें भी आपको वहां पर बहुत अच्छे से पढ़नी होंगी और जो बच्चा बहुत अच्छे से ज्योग्राफी को जानेगा वो जाहिर सी बात है कि इन सब मुद्दों को भी बहुत अच्छे से समझ सकता है। उसमें पर्यावरणीय भूगोल, इन्वायरमेंटल ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी, आर्थिक भूगोल, इकोनॉमिक ज्योग्राफी, मतलब आपका पूरा जो सिलेबस है ना वो इतना ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इतना बेहतर है और इतना ज्यादा आपके लिए बेनिफिशियल है कि प्रीलिम्स के एग्जाम में यहाँ से 30 क्वेश्चन आते हैं और अगर आप वो 30 क्वेश्चन अच्छे से कर लें, 45 नंबर में 45 क्वेश्चन मेरिट जानी है, थोड़े थोड़े और सेक्शन से भी क्वेश्चन कर लें तो आपका काम हो जाएगा। और जानते हैं कि पीटी करो या मरो की स्थिति है, जैसे रशिया के लिए करो या मरो स्थिति है, वैसे ही प्रीलिम्स है, क्योंकि पीटी ही नहीं निकलेगा तो कहाँ से मेंस देंगे, कितना भी अच्छी तैयारी हो मेंस की, कितना भी अच्छी तैयारी हो आपके इंटरव्यू की। और पीटी सबसे ज्यादा, मैं अगर कोई मेरे से पर्सनल व्यक्तिगत पूछे तो मैं कहूंगा पीटी सबसे ज्यादा मुश्किल है। क्यों मुश्किल है सबसे ज्यादा? उसके पीछे कारण यह है क्योंकि प्रीलिम्स का जो आपका एग्जाम है ना, उसमें 8 से 9 लाख बच्चे एग्जाम देने हैं और 9 लाख बच्चों में से भाई 8,90,000 या 8,92,000 बच्चों को बाहर होना ही होना है। आप कितना मेहनत कर लीजिए, लेकिन अगर आप उन बच्चों से फाइट नहीं कर पा रहे हैं जो 8000 बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं, क्योंकि सीट प्रीलिम्स की आठ ही हज़ार है तो आपको बाहर होना होगा। और वहां पर कोई ऐसा सब्जेक्ट मिल जाए जो आपके पूरे तैयारी में क्या करे, आपकी बहुत ज्यादा मदद कर दे, सहायता कर दे, तो उसका नाम होगा ज्योग्राफी ऑप्शनल। क्यों? क्योंकि ज्योग्राफी ऑप्शनल आपका 30 क्वेश्चन कवर करता है, और अगर जिसका जीएस होगा और एक का ऑप्शनल, तो ऑप्शनल वाले की संभावना ज्यादा है इस क्वेश्चन को कवर करने की। पूरा एनवायरनमेंट यहां पर कवर हो जाता है। तो environment, Indian geography, current affair, world की मैपिंग और पूरा ज्योग्राफी 30 क्वेश्चन आपका डेप्थ में बढ़िया से, और 30 में से अगर आप 25 भी कर लिए तो बाकी और सेक्शन से केवल 20 क्वेश्चन, तो 70 में से 20 करना बहुत आसान है। 70 में से अगर आपने 20 भी कर लिया, आपका काम हो गया, पीटी क्वालिफाई। इसलिए ज्योग्राफी ऑप्शनल रख करके प्रीलिम्स क्वालिफाई करना हमें लगता है कि अन्य विषयों के मुकाबले बहुत ज़्यादा आसान है, और हमें लगता नहीं है, ऐसा बहुत सारे बच्चों ने करके दिखाया है। और मेरी नज़रों में ज्योग्राफी ऑप्शन लिए हुए जितने बच्चे हमें दिखे हमारे आसपास तैयारी करने वाले, उनमें से ऐसा मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा भी मेरे नज़र में आ रहा है जिसका हुआ नहीं है। सबका लगभग लगभग हो ही गया है। आईएएस में हुआ, आईएएस में नहीं हुआ तो पीसीएस में हो गया है। तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि ये एक बहुत बड़े आपके प्रीलिम्स के सिलेबस को क्या कर देता है, कवर कर देता है। और आप जानते हैं कि जो जीएस है उसमें ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, डिजास्टर मैनेजमेंट और आपदा प्रबंधन, ये सारी चीजें जो आपकी है ना, उनमें उनको पढ़ना होता है, और वो सारी चीजें आपको पढ़ना ही पड़ेगा यदि ऑप्शनल ले लेते हैं तो। उससे क्या लाभ क्या होगा कि एक बहुत जब बड़ा टाइम बर्डन आपका है वो समाप्त हो जाया करता है। तो अभी तो मैं इंडियन ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं, लेकिन कुछ समय में ही हमें लगता है लगभग 15 मार्च या 20 मार्च से हमारा इन्वायरमेंटल ज्योग्राफी यानी पर्यावरणीय भूगोल की कक्षाएं प्रारंभ होगी। मैं उसके विषय में आप लोगों को डेमो के तौर पे भी कुछ क्लासेस लाऊंगा, आप उसको देख सकते हैं। बहुत डेप्थ में हम लोग पर्यावरण को वहां पर पढ़ेंगे। आइए हम लोग क्लास को बच्चे स्टार्ट करते हैं। <clears throat> Okay, चलिए, तो आज की क्लास में बेसिकली हमने क्या किया था कि आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं <clears throat> ये जो वार चल रहा है उसी के आधार पर। अभी आप अक्सर एक चीज न्यूज में सुनते होंगे, मैं यहां पर आ जाता हूं इस वाले मैप में। अक्सर ये न्यूज में आप सुन रहे थे रशिया के विषय में कि जो बैरेंट सी है हमारा, वहां पर <clears throat> न्यूक्लियर वार के लिए ड्रिल करना प्रारंभ कर दिया है रशिया। तो अब आपसे एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछेगा कि भाई बैरेंट सी क्या लोकेशन कहां पर है, बैरेंट सी जो है किस बड़े महासागर का क्या है, पार्ट है। बैरेंट सी का लोकेशन आपसे पूछ लेगा कि जो बैरेंट सी है वो रशिया के किस क्षेत्र के अंदर आपका स्थित है।
तो आप देखेंगे कि ये जो ऊपर का क्षेत्र आपको देखने को मिल रहा है इसे बोलते हैं हम लोग आर्कटिक सागर। क्या आर्कटिक ओशन या आर्कटिक महासागर के नाम से हम लोग इस वाले पूरे के पूरे सेक्शन को जानते हैं। शुरुआत यहीं से करते हैं कि ये जो ऊपर का पूरा का पूरा क्षेत्र आपको देखने को मिल रहा है, इस वाले सेक्शन को हम लोग बोलते हैं आर्कटिक महासागर, ठीक है ना। और ये जो आपका पूरा का पूरा आर्कटिक ओशन है, इसी के अंदर हम देखेंगे तो कई सारे आपके क्या हैं बच्चे, सागर आपके देखने को मिलेंगे। जैसे हम लोग स्टार्ट करते हैं यहां से, तो ईस्ट साइबेरियन सी या ईस्ट साइबेरियन सागर। तो अभी आप एक चीज और सुनते होंगे कि पुतिन ने अपनी फैमिली को लैंड लॉक्ड कर दिया, क्या नाम है, भूमितल कर दिया है, अर्थात जमीन में घर बना हुआ है कहाँ, साइबेरियाई क्षेत्र के अंदर, और यहीं पर उसको ला करके क्या अपनी फैमिली को रख दिया है ताकि अगर न्यूक्लियर वार होता है तो उसके, उसका इफेक्ट ना पड़े, ठीक है ना। तो आप देखेंगे कि यहां से स्टार्ट करेंगे रसिया के जो है आपके पूर्वी भाग से, पूर्वी भाग से आप देखेंगे तो यहां पर ईस्टर्न साइबेरियन सी है। सबसे पहले क्या पड़ेगा, आप लोग मैप अगर आपके पास है तो ओपन कर लीजिए और इसका लोकेशन आपसे पूछेगा, किस सागर महासागर का भाग है ये पूछेगा, और इसके साथ साथ इसकी दिशा क्या है उस दिशा के विषय में, डायरेक्शन के विषय में प्रश्न पूछेगा। अभी मैं लास्ट में इस पे प्रश्न भी दूंगा और मैं यहां चीजें समझा भी देता हूं। तो अगर मतलब याद रखिएगा 99.99.9999 और कर दो इसमें 9, ठीक है ना, इतने परसेंट एकदम चांस है कि यहां से प्रश्न बनना ही बनना है, कोई रोक नहीं सकता है। क्योंकि अगर आप प्रीवियस पेपर उठाकर आईएएस का देखेंगे, पीसीएस का देखेंगे, तो यहीं से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछता है। जो न्यूज में चीजें चर्चा में रहती हैं उसी को आधार बनाकर आपके एग्जाम में पूछता है। चलिए चलते हैं और स्टार्ट करते हैं, यहीं से देखेंगे। अगर सबसे पहले हम लोग देखते हैं तो यहां पर क्या पड़ेगा, आपका ईस्ट साइबेरियन सी है, पूर्वी साइबेरियन सागर है। पूर्वी साइबेरियन सागर के बाद आगे आते हैं तो यहां पर लेप्टेव सी है। क्या हो जाएगा, यहां पर लेप्टेव सी है, लेप्टेव सागर है। लेप्टेव सागर से आगे हम लोग देखते हैं तो यहां पर कारा सी है। क्या होगा, यहां पर कारा सी है। उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे यहां पर आपका श्वेत सी है, श्वेत सागर है या व्हाइट सी बोलते हैं। और उसके बाद व्हाइट सी से अगर थोड़ा सा ऊपर की ओर यानी यहां आएंगे तो ये एरिया आपका क्या हो जाएगा, बैरेंट सी, बैरेंट सागर, ठीक है ना, क्या होगा, बैरेंट सागर। और उसके बाद यहां पर लास्ट में आएंगे तो नॉर्वे के पास है जिसका नाम क्या हो जाएगा, नॉर्वेजियन, है ना, क्या होगा, नॉर्वेजियन सागर। अब मैं नॉर्वेजियन को क्यों बता रहा हूं अभी देखते हैं, और इधर आएंगे तो हम क्या देखेंगे, नॉर्थ सी यहां पर दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? नॉर्थ सी दिया हुआ है। यानी अगर हम लोग बात करेंगे तो ईस्ट साइबेरियन सागर है, पूर्वी साइबेरिया सागर, लेप्टेव सागर, कारा सागर, श्वेत सागर, बैरेंट सागर, नॉर्वेजियन सागर और यहां पर नॉर्थ सागर आपका हो जाएगा उत्तरी, उत्तरी सागर। रशिया के पास दिए हुए ये वाले सागर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहां पर देखना यह है कि आपके एग्जाम के अंदर इन सागरों से प्रश्न किस प्रकार से एग्जाम के अंदर पूछेगा। सबसे पहली जो चीज आपकी न्यूज में थी उसका नाम क्या हो जाएगा? बैरेंट सागर। तो अभी आपने देखा होगा कि जब, अ, युद्ध बढ़ रहा है यूक्रेन और रशिया के मध्य, तो वहां पर आप अक्सर न्यूज में ये चीज सुन रहे हैं कि आज की सबसे बड़ी खबर, बैरेंट सागर के अंदर पन-, पनडुब्बियों को, न्यूक्लियर पनडुब्बियों को ड्रिल करते हुए दिखाया गया है, रशिया ने अपनी पनडुब्बियों को एक्टिव, एक्टिव कर दिया है। तो ये न्यूज में चर्चा में है और बार-बार इस बैरेंट सी की चर्चा आपके वहां पर हो रही है। तो अब आपका बैरेंट सी की चर्चा हुई तो इसका मतलब बैरेंट सागर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया है। बैरेंट सागर से आपके एग्जाम के अंदर क्या क्वेश्चन पूछेगा, देखिए सबसे पहला तो एक प्रश्न ये बनता है कि बैरेंट सागर किस महासागर का हिस्सा है। आंसर होगा बैरेंट सागर आर्कटिक महासागर का भाग है। पहला पॉइंट नोट करके रखना। दूसरा पॉइंट यहां से आपका एग्जाम के अंदर बन सकता है कि जो बैरेंट सागर है वह रशिया के किस क्षेत्र में है, उत्तरी भाग की ओर स्थित है, दक्षिणी भाग की ओर स्थित है, पूर्वी भाग की ओर स्थित है, पश्चिमी भाग की ओर। सरल सब तरीके से अगर कहेगा तो आपका आंसर हो जाएगा कि उत्तर भाग की ओर जो है रशिया के बैरेंट सागर स्थित है। लेकिन एक और प्रश्न हो सकता है एग्जाम के अंदर दे दे, यदि आपसे एग्जैक्ट लोकेशन पूछ ले कि जो बैरेंट सागर है वो रशिया के किस डायरेक्शन में है, किस दिशा में है, तो आप देखेंगे ये वाली दिशा यानी उत्तर पश्चिम दिशा हो जाएगी। याद रखना क्या, उत्तर पश्चिम दिशा में बैरेंट सागर हमारा पाया जाता है, किसके, रशिया के उत्तर पश्चिम में, ठीक है ना। अगर आपको लोकेशन निकालना आता होगा तो बहुत अच्छे से इसको निकाल लेना, देख लेना बच्चे। तो बैरेंट सागर जो हमारा है वह बैरेंट सागर आपका रशिया के किधर पड़ेगा, उत्तर पश्चिम दिशा में पड़ता है। अब आपसे एक प्रश्न और देगा, केवल, अ, बैरेंट सागर नहीं बल्कि आप याद रखना कि नॉर्वेजियन सागर को, नॉर्वे यहां से ईस्ट साइबेरियन सागर से यहां आपका नॉर्वेजियन सागर तक का क्रम आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। क्रम का मतलब क्या हुआ बच्चे, यहां पर इनका क्रम इस रूप में दे सकता है, कैसे, पश्चिम से शुरू करे, पूर्व से शुरू करेगा और कहां आ जाएगा, पश्चिम तक। तो पूर्व से शुरू करके पश्चिम तक आपसे आ जाएगा और एग्जाम में कहेगा कि रशिया के उत्तरी भाग में स्थित सागरों का पूर्व से पश्चिम निम्नलिखित में से कौन सा क्रम होगा? तो अगर आप देखते हैं पूर्व से पश्चिम इन सागरों का क्रम, तो नंबर वन पर यहां पर आपका कौन सा आएगा? ईस्ट साइबेरिया सागर आएगा नंबर वन पर, यहां पर जो कि है। दूसरे पर लेप्टेव सागर, तीसरे पर कारा सागर, चौथे पर व्हाइट सागर, पांचवें पर बैरेंट सागर, और ये आपका नॉर्वे का हिस्सा है। लेकिन चूंकि भू राजनीतिक दृष्टिकोण ऐसा है कि <clears throat> Russia वगैरह डरा हुआ है, रशिया क्या हुआ है, ओ सॉरी रशिया कह रहा हूं, ब्रिटेन भले बार बार इस बात को लेकर के यूक्रेन को सपोर्ट कर रहा है, लेकिन ये भी इनडायरेक्टली माने दबे मन इशारा कर दे रहा है कि हम कोई वार नहीं करेंगे, डायरेक्ट इंटरफेयर नहीं करेंगे, मिलिट्री नहीं भेजेंगे। उसके पीछे कारण यही है, बैरेंट सागर से आएगा नॉर्वेजियन में, नॉर्वेजियन से सागर आएगा कहाँ? उत्तर सागर में, और उत्तर सागर में आएगा तो देखो यही क्या है, यूके, और पनडुब्बी से मारेगा ऐसा एटम बम की चीथड़े उड़ जाएंगे यूक्रेन के, किसके, आपके जो है ब्रिटेन वगैरह के। और यही वजह है कि ये बार बार जो है इशारा ये कर रहे हैं कि भैया देखो हाँ ठीक है रशिया गलत कर रहा है, रशिया गलत कर रहा है, लेकिन उसी में बोल ये भी इशारा कर दे रहे हैं कि हम साथ नहीं देंगे यूक्रेन का, सेना नहीं भेजेंगे। क्यों? बैरेंट सागर से ज्यादा दूर नहीं है, यही बैरेंट सागर से चलेगा नॉर्वेजियन सागर में, नॉर्वेजियन सागर से आएगा नॉर्थ सागर में, और यही पहुंच जाएगा कहाँ? यूके। देखो थोड़ा सा है, तुरंत मारेगा सारा चीथड़ा उड़ा देगा। तो इतनी सी छोटे से देश हैं, सारे मामले खत्म कर देगा। तो बार बार वो इशारा इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि इनके क्रम में आपका आता है नॉर्वेजियन सागर, तो आपसे एग्जाम में नॉर्वेजियन सागर को ही हो सकता है लोकेशन में मान लिया करे। तो आपको क्या करना है, इनका पूर्व से पश्चिम क्रम 100 एग्जाम के अंदर दे सकता है, जिसको याद रखना है। लेकिन इस क्रम के अलावा एक और एक और पॉइंट जो आपके यहां पर एग्जाम में बनेगा उसको आपको क्या करना है, ध्यान देना है कि यहां से एक और पॉइंट आपसे क्या एग्जाम के अंदर पूछेगा, ठीक है ना। एक और पॉइंट जो आपका यहां से क्या करेगा एग्जाम के अंदर पूछेगा, उस पर भी आपको क्या करना है बच्चे, ध्यान देना है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है कि कौन सा सागर कहां पर है, कौन सा सागर क्या है बच्चे आपका कहां पर है, याद रखना। इतने सारे सागर हो जाएंगे। अब यहां पर सागरों के बाद एक और चीज आ जाती है, तो सागर हमारे हो गए, जितने भी यहां पर सागर थे उनकी लोकेशन हमने आपको दिखा दी है, बता दिया। अब देखते हैं हम लोग यहाँ के मेजर सिटी या प्रमुख शहर जिसको आपसे एग्जाम के अंदर पूछ सकता है। तो कौन-कौन से यहाँ के प्रमुख शहर हैं जिसको आपसे एग्जाम के अंदर पूछेगा, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए, ठीक है, यहां पर हम लोग क्या करते हैं, मैप में देखते हैं कि कौन-कौन से मेजर सी या प्रमुख सागर हैं जिनसे आपको एग्जाम के अंदर पूछ सकता है। एक चीज तो आपको भौतिक आधार पर जो पूछेगा वो साइबेरियाई क्षेत्र के विषय में पूछेगा। कौन से क्षेत्र? साइबेरियाई क्षेत्र। साइबेरियाई क्षेत्र को हम लोग क्या करते हैं, तीन भागों में बांट देते हैं।
इधर का जो हिस्सा आता है उसे बोलते हैं क्या, ईस्ट साइबेरियाई सी, ईस्ट, ईस्ट साइबेरियाई रीजन। और इधर का जो हिस्सा आता है उसे बोलते हैं सेंट्रल साइबेरियाई क्षेत्र। और इधर का जो हिस्सा आता है उसे क्या बोलते हैं, पश्चिमी साइबेरियाई क्षेत्र। तो ये वाला जो हिस्सा होगा कहेंगे पश्चिमी साइबेरियाई क्षेत्र, सेंट्रल साइबेरियाई रीजन और ईस्टर्न साइबेरियाई क्षेत्र के नाम से हम लोग जानते हैं। तो ये बात याद रखना। एक तीसरी चीज, क्यों मैं इसकी चर्चा कर रहा हूं, इसलिए चर्चा कर रहा हूं क्योंकि हम लोग देखेंगे कि इसी क्षेत्र में ला करके पुतिन ने अपनी फैमिली को छिपाया है, क्योंकि ये मिडिल पार्ट में है और दूसरा यहां पर उन्होंने जमीन के अंदर घर बना करके ऐसा किया हुआ है। इंपॉर्टेंट चीज आपकी क्या यहां पर हो जाएगी, इंपॉर्टेंट चीज आपकी ये हो जाएगी कि एक और प्रश्न पूछ लेगा, आप देखेंगे कि ऐसे कुछ ये लाइन गुजर रही है और ये लाइन आपकी गुजर रही है कितने से, साढ़े छाछठ डिग्री से गुजर रही है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, आर्कटिक, आर्कटिक रेखा बोलते हैं। और इसी से क्या होता है, आर्कटिक वृत्त का निर्माण होता है, आर्कटिक वृत्त का या आर्कटिक सर्कल का निर्माण होता है। तो आपसे यह भी एक पॉइंट एग्जाम के अंदर बन सकता है कि जो आर्कटिक सर्कल हमारा है, यह आर्कटिक सर्कल निम्नलिखित में से किस भाग से होकर गुजरता है। तो आपका आंसर हो जाएगा, हो सकता है पूछ ले रशिया के लगभग मध्य भाग से, या आपसे कहे कि रशिया के सेंट, अ, साइबेरियाई क्षेत्र से होकर के यह रेखा गुजरती है, ठीक है ना। या ये पॉइंट आपसे एग्जाम के अंदर दे सकता है कि चूंकि आर्कटिक रेखा साइबेरिया के मध्यवर्ती भाग से लगभग होकर गुजरती है, यही कारण है कि इस आर्कटिक वृत्त के, इस आर्कटिक रेखा के उत्तरी भाग में आपके रशिया में बर्फ जमी रहती है। क्या जमी रहती है? बर्फ जमी रहती है। लेकिन यह बर्फ अब पिघल भी रही है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, तो यहाँ के बहुत जो भू संसाधन है उनका उपयोग भी रशिया बेहतर तरीके से क्या है भविष्य में कर पाएगा और यहाँ पर रहने योग्य परिस्थितियों का भी निर्माण होगा। इसको भी लिंक करके आपसे एग्जाम में प्रश्न दे सकता है, या एक पॉइंट और दे सकता है एग्जाम के अंदर, वो क्या हो जाएगा कि रसिया के पास इतने सारे सागर हैं, बावजूद उसके रसिया अपना इधर की ओर क्यों मत्था लड़ा रहा है। तो आपका आंसर होगा इधर के जो सागर हैं वो आने जाने का रास्ता पूरे वर्ष नहीं प्रदान कर पाते हैं, क्योंकि इस भाग में टेम्परेचर कम होने की वजह से बर्फ जम जाया करती है और यहां पर जो इनका आवागमन है वो एक प्रकार से कठिन हो जाया करता है। बल्कि ये जो आपका बैरेंट सागर वगैरह है या कारा सागर है, ठंडियों के दिनों में यहाँ पर भी बर्फ जमने की क्या है संभावना हो जाती है। तो रशिया के लिए कहीं ना कहीं यहाँ पर मुश्किल पैदा हो जाया करता है। क्या मुश्किल, इसलिए वो इधर की ओर अपना ध्यान दे रहा है और इसी ब्लैक सी के रास्ते वो आवागमन भी करता है। तो अभी ब्लैक सी के विषय में भी हम लोग चर्चा करेंगे, बात करेंगे।
ठीक है ना। तो ये सारे पॉइंट आपके हो जाएंगे। अब आगे इसके हम लोग चलते हैं, यहां पर पाए जाने वाले जो मेजर सिटीज हैं अर्थात प्रमुख शहर हैं, उन प्रमुख शहर की भी क्या करते हैं, चर्चा कर लेते हैं। देखिए अगर आप यहां पर पाए जाने वाले मेजर सिटी की चर्चा करते हैं तो कौन-कौन सा जानने को मिलेगा। मेजर सिटी में आप देखेंगे तो ये वाला जो आपका हिस्सा देखने को मिल रहा है, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, इधर का जो हिस्सा आप ये देखेंगे, ये जो आपका इधर का हिस्सा है, इधर वाले रीजन में आपका क्या हो रहा है, यूरोपियन क्षेत्र, अर्थात यहां पर आपका क्या होगा, ये यूरोप, यूक्रेन वगैरह का क्षेत्र शुरू होगा। यहां पर एक प्रमुख शहर है जिसका नाम क्या हो जाएगा, मास्को। और मास्को ही किसकी बच्चे, यहाँ की राजधानी है। किसकी राजधानी है, आप कह सकते हैं कि रूस की जो राजधानी है वो है आपकी राजधानी है यहाँ की। उसके बाद फिर हम देखते हैं तो यहाँ कई चार पांच प्रमुख शहर पड़ेंगे। जैसे अगर आप देखते हैं तो इसके ऊपर एक प्रमुख शहर यहां पर देखने को मिलेगा जिसका नाम क्या है, सेंट पीटर्सबर्ग, ठीक है ना। तो सेंट पीटर्सबर्ग भी आपका कहां पर है, रशिया के अंदर है। तो एक शहर हो जाएगा मास्को, एक दूसरा शहर हो जाएगा सेंट पीटर्सबर्ग। तो सेंट पीटर्सबर्ग को भी याद रखना है और सेंट पीटर्सबर्ग के साथ साथ आपको मास्को को भी याद रखना है। बल्कि इन, हो, इनका क्रम आपसे एग्जाम में मुश्किल है पूछे, बावजूद उसके अगर एक बार आप नजर लगाए रहेंगे, एक बार ध्यान से पूरे मैप को देखे रहेंगे, तो किसी भी टाइप से आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन दे आप उसको बना सकते हैं। क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। इसके साथ साथ अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ कई और भी क्या है आपको कंट्रीज देखने को मिलेंगे, जैसे नोवगोरड है, कजान है, पर्म है, है ना, और युकाटेरिनबर्ग है आपका यहां पर, है ना, चेल्याबिंस्क है आपका, समारा है आपका। अब मैं यहीं के शहर बता रहा हूं, इधर के शहरों की बात मैं नहीं कर रहा हूं। इधर के यहीं के जितने भी शहर है उनको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये यूक्रेन के पास में है और यूक्रेन से ही चूंकि डिस्प्यूट्स चल रहा है, इसलिए संभावना है कि हो सकता है आपके क्या हो बच्चे एग्जाम के अंदर प्रश्न पूछ ले। यहां पर रोस्टोव है, तो याद रखना Rostov, Moscow, Saint Petersburg, Samara, या काटर, येकाटेरिनबर्ग, पर्म, काजान, है ना, निजनी नोवगोरड, ये आपके क्या होंगे, प्रमुख शहर हो जाएंगे। यहाँ के जितने भी ये शहर मैंने आपको छह सात नाम बताए हैं, इन छह तो छह सातों नाम को क्या करना है, याद रखना है। अब इन नामों के साथ साथ एक चीज यहां पर और इंपॉर्टेंट हो गई है, वो चीज आपकी क्या हो जाएगी, यहां की प्रमुख नदियां। तो आपको क्या करना है, मैं आप लोगों को होमवर्क में देता हूं, ठीक है ना, क्या मैं आपको देता हूं, होमवर्क दे रहा हूं। होमवर्क में आपको करना क्या है, होमवर्क में करना यह है कि रूस के नदियों का प्रवाह क्षेत्र, यानी वह नदियां कहां पर प्रवाहित होती हैं और उनका मुहाना कहां पर है, माउथ कहां पर है। मुहाना या इंग्लिश में हम लोग इसे माउथ बोलते हैं। माउथ का मतलब जहां पर नदियां अपना जल गिराती हैं, किस सागर में जाकर गिराती हैं, जल गिराती हैं, या आप कह सकते हैं कौन से सागर में जल गिराती हैं, कौन से सागर में जल गिराती हैं। ये आपको होमवर्क के रूप में करना है। जल गिराती हैं और जाना, इसको खोजना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नदियों से संबंधित प्रश्न होते हैं। तो रशिया के नदियों से प्रश्न आपके एग्जाम के अंदर दे सकता है। आपको करना क्या है, आपको करना यह है कि जाना, सर्च करना नेट वगैरह पर, किताबों से, और उसके बाद हमको कमेंट बॉक्स में ऑफलाइन का कमेंट, ऑफलाइन कमेंट बॉक्स में जाकर के अवश्य भेजना, जाकर के अवश्य भेजना। जो, जो बच्चा भेजा रहेगा मैं अगले दिन उन बच्चों का सबका नाम लूंगा। देखो बेटा, होमवर्क जब दिया जाए तो उसको बहुत सीरियसली लीजिए, उसको कीजिए, क्योंकि जो बच्चा करेगा वही बच्चा बढ़ेगा, और जो इग्नोर करेगा एग्जामिनर उसको भी इग्नोर कर देगा। ये आपका रोल है, प्रकृति का नियम है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपकी हो जाएंगी, इसको आपको करना है। अब इसके बाद फिर हम लोग चलते हैं, बात कर लेते हैं किसका, यूक्रेन का, ठीक है ना। क्या करेंगे, यूक्रेन का बात, यूक्रेन की बात कर लेंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं यूक्रेन। तो यूक्रेन के प्रमुख शहर जो आपके क्या थे, न्यूज में थे, आप मतलब याद हो गया होगा कीव के बारे में, खार्किव के बारे में, है ना। न्यूज वाले तो मतलब हमें लगता है कि आप कम और जो न्यूज एंकर है ना वो न्यूज एंकर ज्यादा क्वेश्चन करके आएंगे यहां से, क्योंकि दिन भर आज की सबसे बड़ी खबर है, एक बार पुनः अटैक किया गया खार्किव के अंदर, खार्किव के चारों तरफ से घेर लिया गया, आज की बड़ी खबर। तो ये जो चिल्ला रहे हैं उनके काम की तो नहीं है, उनका काम केवल इतना सुना दें और उन, उनके जो काम है वो हो जाए। लेकिन ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। आप अपने एग्जाम में यहाँ से संबंधित आए हुए प्रश्नों को बना ले जाएंगे। यदि आपको ये जो प्रमुख शहर हम यहाँ पर मैप में दिखा रहे हैं ये पता हो, जैसे अगर आप देखेंगे यहाँ पर एक प्रमुख शहर हमको देखने को मिलेगा जिसके चारों तरफ रूसी सेना क्या है वर्तमान में पहुंची हुई है। तो यहां से आपके एग्जाम में जो है कीव जिसे बोल रहे हैं, क्या बोलते हैं, कीव। तो कीव यहां की कैपिटल है या राजधानी है, और इसी कीव।
हाँ ठीक है, हेलो हेलो हेलो, ठीक है। तो बेसिकली हम आपको ये बता रहे थे कि मतलब कीव यहां पर क्या है, आपकी कैपिटल है। किसकी कैपिटल है? रश, यूक्रेन की। बट इसकी जो मंशा रही है यूक्रेन की, वो रशिया के साथ नहीं। ये यूक्रेन की मंशा हमेशा पश्चिमी देशों के साथ, जो मित्र राष्ट्र हैं उनके साथ, या आप कहेंगे यूरोपीय यूनियन का सदस्य वो बनना चाहता है, नाटो का मेंबर रहना चाहता है, वो अमेरिका के संरक्षण में अपने आप को देखता है। तो ऐसे कंडीशन में उसे अपनी कैपिटल यहां क्यों, उसको अपनी कैपिटल इधर कहीं बना लेनी चाहिए थी। और अगर यहां पर वो अपनी कैपिटल बना लेता तो रूसी सेना को वहां से यहां तक आकर के कब्जा करने में पसीने छूट जाते और यहां पर इसको संरक्षण भी मिल जाता। भागना होता तो आराम से क्या होता, आधे घंटे एक घंटे में बॉर्डर क्रॉस करके दूसरे देश में चला जाया करता, आराम से घूम घाम के फिर चला आता जब मामला शांत हो जाता। तो कहने का एक सरल सा मतलब यह है बच्चे, हम आपको ये बता रहे थे, खैर ये तो भू राजनीतिक उद्देश्य हो गया। यहां पर जो मेन चीज मैं आपको बता रहा था वो कि कीव जो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, कीव यहाँ की कैपिटल है। और आप जो है देखेंगे कि जो कीव है वो इसके किस भाग के अंदर है। लगभग लगभग अगर आप देखते हैं इसको यूक्रेन के, यूक्रेन के मैप से, तो आप कह सकते हैं उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्वी भाग में आपके लगभग लगभग पड़ता है। सबसे पहला पॉइंट यही हो सकता है, एग्जामिनर पूछ ले तो याद रखना यूक्रेन के उत्तर पूर्वी भाग में आपका कीव पड़ता है। दूसरा जो आपसे एग्जाम के अंदर पूछेगा ये इसकी कैपिटल है, दूसरी चीज हो जाएगी। और एक तीसरी जो चीज आपकी होगी उसको ध्यान देना, तीसरी एक चीज जो आपकी हो जाएगी उसको यहां पर क्या करना है, ध्यान देना है कि कीव जो है वो आपका कहां पर, यहां जहां पड़ता है उस, ये एक और पॉइंट हो जाएगा, वो कहेंगे कि उसके उत्तरी भाग में क्या होगा, उत्तरी भाग में भी पूछ सकता है, तो याद रखना क्या होगा, कीव यूक्रेन के उत्तर भाग में क्या है, पड़ता है। और एक शहर और इस यहां पर देखेंगे तो कीव के जस्ट ऊपर यहां पर एक शहर है एकदम से नॉर्थ में बेलारूस के बॉर्डर के समीप, जिसका नाम क्या होगा, चेरनोबिल है। ठीक है, क्या होगा, चेरनोबिल आपका हो जाएगा।
तो चेरनोबिल यहां पर हो जाएगा, एकदम से उत्तरी भाग में है। उसके बाद फिर हम लोग देखते हैं तो यहां पर एक शहर आपको और देखने को मिलेगा, ठीक है ना। यहां पर, यहां से स्टार्ट करेंगे तो एक शहर देखने को मिलेगा जिसका नाम क्या है, खार्किव। तो खार्किव बहुत ज्यादा आपका न्यूज में था, याद रखना, खार्किव शहर आपका बहुत ज्यादा न्यूज में था। और <clears throat> ये जो आपका कलरफुल मैप देख रहे हो ना, अलग-अलग रंग से, ये फिर इसके बाद ये और इस तरीके से, ये बेसिकली मैप जो मैंने लिया हुआ है वो वहां से लिया हुआ है कि जो रशियन सेना अभी अटैक कर रही है। तो रेड का मतलब हुआ कि ऐसे रीजन जहां पर अभी भी क्या है चल रहा है और लगभग लगभग रशियन सेना वहां पर अपने आप को क्या है एक तरीके से स्थापित भी कर रही है, ठीक है। तो यहां पर हमको क्या करना है, खार्किव के देखना है। तो खार्किव कहां पड़ेगा, पूर्वी भाग में, पूर्वी भाग या ईस्टर्न पार्ट में आप कह सकते हैं कि यूक्रेन के ईस्टर्न पार्ट में हमारा पड़ता है खार्किव शहर। तो यूक्रेन के एकदम ईस्टर्न पार्ट के अंदर कौन सा शहर पड़ेगा, आपका आंसर हो जाएगा खार्किव शहर पड़ेगा। और इसके साथ साथ हम देखेंगे तो यहाँ तीन शहर एक साथ हमको उत्तर से दक्षिण या दक्षिण, दक्षिण से उत्तर देखने को मिलते हैं, जिसका नाम क्या होगा, लुहांस्क होगा, डोनेट्स्क होगा और मारियापोल। तीन शहर कौन सा, लुहांस्क एक शहर सबसे पहला हो जाएगा लुहांस्क, उसके बाद एक दूसरा शहर यहां पर हो जाएगा जिसका नाम क्या होगा, डोनेट्स्क, और एक तीसरा हो जाएगा जिसका नाम क्या होगा, एक तीसरा शहर यहां पर हो जाएगा कौन सा, मारियोपोल। तो ये तीन आपके क्या हो जाएंगे, सिटीज हैं, तीन शहर आपके दिए हुए हैं। एकदम से दक्षिण में मारियोपोल, बीच में मध्यवर्ती भाग में आपका डोनेट्स्क और एकदम से उत्तरी भाग में आपका जो पड़ेगा उसका नाम क्या हो जाएगा, लुहांस्क। तो इन तीनों का क्या एग्जाम में आपसे पूछ सकता है, क्रम पूछ सकता है। और ये तीन के तीनों शहर कहाँ के हैं, यूक्रेन के हैं तीन के तीनों शहर। खार्किव यहां पर हो जाएगा और एक शहर और यहां पर आपको देखने को मिलेगा, है ना, जो बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है, है ना, डैनी प्रोप डेनीप्रोपेट्रोस्को। तो ये एक शहर है यूक्रेन का, डेनीप्रोपेट्रोस्को, पेट्रोस्को है, पेट्रोस्को है जो आपके कहां पर, यहां पर पड़ता है। तो ये प्रमुख शहर हो जाएंगे। दो शहर यहां पर कीव और चेरनोबिल, डेनीप्रोपेट्रोस्को, खार्किव, लुहांस्क और डोनेट्स्क और मैरियापोल, ये आपके क्या हो जाएंगे, पांच छह शहर हैं, सात शहर हैं। इन सात के सातों शहरों को आपको नाम याद रखना है। इनकी लोकेशन भी हमने बता दी है, या तो लोकेशन पूछेगा या तो फिर आपसे क्या पूछेगा, केवल और केवल कहेगा कि निम्नलिखित में से कौन से शहर यूक्रेन से संबंधित हैं, ये प्रश्न आपसे पूछेगा। लेकिन मुझे जो लगता है कि प्रश्न इस तरह से नहीं पूछेगा, बल्कि क्रम इस तरह से दे देगा कि देश दे देगा एक तरफ, दूसरे तरफ दे देगा शहर दे देगा, और केवल एक देश नहीं हो सकता है इसमें रूस का नाम दे दे और रूस का कोई शहर दे दे, फिर यूक्रेन का नाम दे दे और यूक्रेन का नाम देकर यहां कोई शहर दे दे, उसके बाद फिर यहां पर मान लो आपका तीसरे वाले सेक्शन में यहां पर आपका बेलारूस का नाम दे दे और बेलारूस का नाम देकर के यहां पर भी क्या करे, कोई शहर दे दे। चौथा आपका हो सकता है, जैसे आप अक्सर देखते हैं पेंटागन के बारे में सुनते हैं कहां पर, यूएसए के बारे में, तो हो सकता है यूएसए के पेंटागन किस क्षेत्र में स्थित है ये, और यहां पर क्या करे आपका उस शहर का नाम दे दे। तो आपसे क्या करेगा कि इस टाइप से एग्जाम के अंदर प्रश्न पूछ सकता है। तो यहां शहरों का नाम दे सकता है और यहां पर क्या करेगा, देश दे देगा और कहेगा इनको सुमेलित कीजिए कि कौन सा इसका क्या होगा, राइट मैचिंग होगा। इस टाइप से आपके एग्जाम के अंदर पहले भी लगातार प्रश्न समसामयिकी या करंट में न्यूज में रहे मैपिंग को या क्षेत्रों को आधार बनाकर प्रश्न पूछा गया है। इसलिए ये पूरी संभावना है कि इस बार भी एग्जाम के अंदर आपसे भैया प्रश्न पूछ ले, तो आपको क्या करना है, ऐसे याद रखना है। अब यहां पर एक चीज जो ध्यान देने योग्य है उसको देखना, वो देने, देने योग्य ये है कि रशिया का जो कौन सा शहर है जो आपसे एग्जाम के अंदर पूछ सकता है, या रशिया के किसी क्षेत्र का नाम दे करके। तो मैंने आपको क्या किया है, यूक्रेन बॉर्डर से सटे हुए या थोड़ी दूर पर स्थित जो शहर हैं उन शहरों का क्रम बताया है, उन्हीं में से कोई एक शहर का नाम रहेगा। दूसरा, आपके यूक्रेन के अगर शहर रहेंगे तो जो हमने यहाँ पर नाम दिए हुए हैं, जैसे कि चेरनोबिल के बारे में बताया, उसके बाद कीव के बारे में बताया, खार्किव के बारे में बताया, लुहांस्क के बारे में बताया, डोनेट्स्क के बारे में बताया, मारियापोल के बारे में बताया, डेनीप्रोपेट्रोस्क के बारे में बताया। तो इन्हीं में से किसी एक शहर का यहाँ पर क्या करेगा, नाम दे देगा। बेलारूस के बारे में ऐसे ही दे देगा, और यूएसए के जो हम कहेंगे पेंटागन एजेंसी जहां पर है उस क्षेत्र को आप भी हो सकता है यहां पर क्या करे बच्चे, नाम दे दे। तो इस प्रकार से या इस आधार पर भी।
आपसे एग्जाम के अंदर क्या कर सकता है बच्चे, प्रश्न पूछ सकता है। क्या कर सकता है, आपसे एग्जाम के अंदर प्रश्न पूछेगा। तो याद रखना केवल और केवल यूक्रेन इंपॉर्टेंट नहीं है कि कहोगे एग्जामिनर भी चालाक हो गया है। आप जैसे आप चालाक हो गए हो कि अच्छा करंट अफेयर पूछता है, लाओ यही पढ़ लेते हैं, इसी में आ जाएगा। एग्जामिनर कह रहा अच्छा चलो पढ़ो बताता हूँ। एग्जामिनर आपसे दो गुना आगे खड़ा होता है, कह रहा लो बताओ एक देश नहीं चार देश का नाम दे दे रहा हूं, आप चारों पढ़े रहोगे तब बताना पड़ेगा कि सही आंसर। तो जो पढ़ा रहेगा बना ले जाएगा। तो दो हो, एक होमवर्क तो हमने आपको दिया हुआ था, दो होमवर्क मैं और आपको दे रहा हूं जो आपको करना है और बताना है। एक तो खैर मैं आपको कल इस, इस करा दूंगा, इसको बताऊंगा, लेकिन बावजूद उसके अगर आप आज बता देंगे तो बड़ी आप <clears throat> तो मैं समझूंगा कि इसका मतलब आप वर्क कर रहे हैं। क्या बताना है कि आपके यूक्रेन की प्रमुख नदियां, यूक्रेन के नदियों मुहाना उनका कहां पर उनका जल जाकर गिरता है, मुहाना यानी किस सागर वगैरह में, एक तो ये। दूसरा पेंटागन, पेंटागन कहां स्थित है, ये होमवर्क आपका आज के लिए है। तो तीन होमवर्क हो जाएंगे। ये आपको करना क्या है, जाना है और ऑफलाइन जाकर के हमें मैसेज डालना है किसमें, जो आपका कमेंट बॉक्स है उसमें सर्च वर्च कर करके आपको क्या करना है, बताना है। अब यहां पर एक चीज जो है उसको देख लेते हैं। बेलारूस के बारे में आपको याद रखना है, यहां पर कुछ शहर जैसे कि बाराविची है आपका, पिंक्स है, ब्रेस्ट है आपका, या फिर आपका माजीर है, गोमेल है आपका, और यहां पर है ना बैब्रिस्क और मिन्स्क। तो ये मतलब दो तीन चार शहर को भी अगर आप केवल जानते हैं तो भी आपका क्या होगा, यहां से काम हो जाएगा। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है उस पर आप चलते हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है उस पर चलते हैं, ठीक है ना। क्या होगा, सबसे इंपॉर्टेंट है ये, याद रखना। क्या होगा, ये आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी हम लोग चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। क्या होगा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहां के जितने भी ऊपर क्षेत्र में सागर थे वो तो हम लोगों ने देख लिया था, लेकिन अब यहां पर क्या करना है हमको, एक चीज देखना यह है कि यहां पर देखते हैं, यहां पर मेरे प्यारे बच्चे ध्यान से देखना, इस मैप को मैं इसलिए दिखा रहा हूं, इस मैप को मैं इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि यहां पर अगर आप देखेंगे ना तो देखो ये क्या है आपका ब्लैक सी है। और ब्लैक सी भी अभी न्यूज में था। न्यूज में क्यों था? क्योंकि जापान, जापान का एक बेड़ा गया और इस जो है उसमें ब्लैक सी में घूम रहा था। तब तक जो है अमेरिका के सैटेलाइट की, अमेरिका के सेंसर की नजर पड़ गई। अमेरिका के मिलिट्री ने मारा मिसाइल, इनके चीथड़े उड़ा दिए। किसमें? ब्लैक सी में। बोला मजाक बनाए हुए हो, हमारे यहाँ शादी चल रही है, तुम यहाँ कर जो है भींग बजा रहे हो। वैसे ही अब वो वार कर रहा और ये जा करके उस, उसी के पास मडरा रहे हैं मक्खी की तरह। तो आदमी गुस्से में और मक्खी आ जाए तो क्या करेगा, पचाक से मार देगा, ये नहीं देखेगा मरेगी कि बचेगी। गुस्से में था ही, पहुंचे हुए थे, मारा चीथड़े उड़ गए। तो ये क्षेत्र है यानी ब्लैक सी आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ब्लैक सी एक तो देखना है, ब्लैक सी के चारों तरफ कौन कौन से कंट्रीज हैं, कौन कौन से देश हैं, इसको देखना है। ब्लैक सी से अगर आप देखेंगे तो इधर का जो क्षेत्र है वो रशिया के साथ लगता है और इधर का हिस्सा जो आपका होगा वो क्या होगा, यूक्रेन के साथ इसकी बॉर्डर या सीमा साझा होता है। यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि रशिया का यही एकमात्र रास्ता है जिस रास्ते से रशिया क्या करता है, व्यापार करता है। ऐसे कंडीशन में हम लोग क्या देख रहे हैं कि रशिया यहां से आगे की ओर आएगा और यहां से आता है तो यहां पर इस सी में आपका पहुंचता है एजियन सागर में, और फिर यहां से आपका आगे की ओर ये मेडिटेरियन सी में आता है और मेडिटेरियन सी से होते हुए यहां से आपका अटला-, अटलांटिक महासागर में चला जाता है। अब एक चीज आपका जो यहाँ पर बहुत ज्यादा न्यूज में था, चर्चा में था, आप लोग अक्सर सुने होंगे कि रशिया के ऊपर लगातार बैन लगाया जा रहा है और लगातार बैन लगाने की कंडीशन में जो यूरोपीय देश हैं उन लोगों ने कहा है कि हम अपने क्षेत्र को जो है किसी भी हाल में यूज नहीं करने देंगे रशिया को, चाहे वो स्पेस, एयर स्पेस की बात करें या फिर हम जो है समुद्री रास्तों की बात करें। ऐसे कंडीशन में कहीं ना कहीं रशिया के लिए ये एक मुश्किल खड़ा हो रहा है। मुश्किल क्या खड़ा हो रहा है कि वो अपना अब जो व्यापार या ट्रेड है वो बेसिकली करेगा तो कैसे करेगा। अब हम यहाँ पर व्यापार वगैरह तो वो रशिया का हेडेक है, हमसे नहीं मतलब है। हमारा एग्जाम में क्या फायदा, एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछने वाला है, किस टाइप क्वेश्चन पूछ सकता है, वो इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली यहाँ पर जो चीज मैं आप लोगों को बताऊंगा वो ये है कि इधर का जो आपका पूरा का पूरा क्षेत्र है इसमें कई सारे आपके क्या है, सागर हैं, और यूरोप एक ऐसा महाद्वीप है जिसमें सबसे ज्यादा आपके सी या सागर पाए जाते हैं। तो ये भूमध्य सागर का तो भाग है ही, लेकिन इस भूमध्य सागर के बहुत सारे क्या हैं आपके भूमध्य सागर के पास कई सारे छोटे-छोटे सागर हैं, खाड़ियां हैं। तो आपको क्या करना है, एक और चीज याद करनी है, खैर मैं इसको करा दूंगा, लेकिन आपको याद ये करना है कि यहां से लेकर ब्लैक सी, एजियन सागर, और इस एजियन सागर से आगे की ओर आएंगे तो कई और सागर है, इनका क्रम आपको क्या करना बच्चे एग्जाम में के लिए याद रखना है, ताकि अगर यहाँ के सागरों को पूछ ले तो आप बता ले जाएं, क्योंकि ये भी एक तरीके से न्यूज में है। जब आपके रशिया पर क्या किया जा रहा है बच्चे, बैन किया जा रहा है, रशिया को रोका जा रहा है, ऐसे कंडीशन में यह क्षेत्र भी आपके लिए उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जा रहे हैं। अब यहां पर जो चीज आपको ध्यान देने योग्य है उसको देखते हैं, देखेंगे कि कई सारे सागर हैं। जैसे यहां पर हमने एक सागर की बात की हुई है, बाल्टिक सागर। बाल्टिक सागर के बाद फिर हम लोग यहां पर देखेंगे क्या हो जाएगा, एजियन सागर। एजियन सागर के <clears throat> पास में अगर आगे की ओर आते हैं तो यहां पर हमारा क्या है, कई सारे और सागर हो जाएंगे। जैसे आप देखेंगे यहां पर इटली के पास आपका एड्रियाटिक सागर आपको देखने को मिलेगा। एड्रियाटिक सागर के बाद फिर हम लोग आते हैं तो हम लोग यहां पर आगे की ओर देखेंगे क्या बच्चे, टाइरेनियन सागर आपको देखने को मिलेगा। यहां पर आपको <clears throat> कारपेंट्रिया की खाड़ी देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से क्या होगा हमें, कारपेंट्रिया की खाड़ी, एड्रियाटिक सागर है ना, टाइरेनियन सागर, और उसके बाद फिर यहां पर क्या मिलेगा आपको, एड्रियाटिक सागर, एजियन सागर, और यहां पर आपका क्या होगा, ब्लैक सी हो जाएगा। तो इनका क्रम आपको याद रखना है, या आपसे पूछेगा निम्नलिखित में से कौन से सागर हैं जो यूरोपीय महाद्वीप के भाग हैं, तो आपका ये आंसर होगा। दूसरा, इनमें से कौन से सागर हैं जो भूमध्य सागर का भाग हैं, तो इनका नाम याद रखना है। तीसरा, एक और प्रश्न देगा कि निम्नलिखित में से कौन से सागर यूरोप के दक्षिणी भाग में दक्षिणी सीमा निर्माण करते हैं, कौन से उत्तरी भाग के अंदर सीमा निर्माण करते हैं, ये भी पॉइंट आपके लिए एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, मैपिंग में, मैपिंग आधारित विषयों में अमेरिका, सॉरी यूरोप महाद्वीप का पूरा मैप, यहां पर कौन-कौन से देश हैं, उन देशों की सीमाएं। दूसरी चीज, यूरोपीय महाद्वीप की कौन सी नदी कहां पर जाकर अपने जल का विसर्जन करती है। खैर, मैं जब कल की क्लास में आऊंगा तो कल की क्लास में आप लोगों के लिए मैं करने क्या वाला हूं, क्वेश्चन लेकर के आऊंगा। क्वेश्चन लेकर आऊंगा कहां से, कि यूरोप की जो नदियां हैं वो कहां पर अपने जल का विसर्जन करती हैं, और इन सागरों का क्रम हो गया। इन सबको आप पढ़ लेना, इन पर मैं करंट, अ, क्वेश्चन बना लूंगा और उस क्वेश्चन को यहां पर हम लोग क्या करेंगे, रैपिड फायर राउंड में, यानी बहुत जल्दी जल्दी उसको देखते हुए आगे बढ़ेंगे, क्योंकि आज मैं डिस्कस कर दिया हूं। लेकिन आपको होमवर्क के रूप में ये काम करना है कि जाना है यूक्रेन, रशिया और, अ, यूरोप के अंदर बहने वाली नदियां और वो कहां जल विसर्जित करती हैं, इसको पढ़ के अच्छे से पेंटागन एजेंसी कहां पर है यूएसए के अंदर, उस पर रिसर्च करके और कमेंट बॉक्स में ऑफलाइन हमें जरूर बताइएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपकी क्या है, हो जाएंगी। बाकी यहां पर हमने आपको क्या किया है, जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसकी हमने आपसे चर्चा कर दी है।
ठीक है ना। जितनी भी चीजें थी उसकी चर्चा हमने आपको कर दी है। बाकी मैपिंग आधारित चीजों को हमें और विस्तार से आगे क्या करना होगा, जब हम मैपिंग पे आधारित प्रश्न करा रहे होंगे तो उसको हम अलग से करवाएंगे ही। लेकिन कल की क्लास के अंदर आपको करना यह है कि यहां से संबंधित जो आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनते हैं उन क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, कल एक बार आपके सामने रखेंगे, कम से कम पंद्रह क्वेश्चन के आसपास, ताकि एक बार आपकी नजर चले जाए तो एक नजर सब कवर, और संभवता है कि आपके एग्जाम में वहीं से संबंधित प्रश्न भी बन जाए तो और ज्यादा मजा आ जाएगा। ठीक है, तो जैसा कि हमने आपको क्या किया था, शुरुआत में बताया ही था, एक चीज शुरुआत में बताया ही था कि आप लोगों के लिए हमारा दस तक पीसीएस और एनसीईआरटी का कॉम्बो बैच है, जिसकी फीस आपकी छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है। लेकिन ये फीस आपकी कम हो सकती है यदि आप कूपन कोड यूज करते हैं। कौन सा कूपन कोड यूज करते हैं? पीसीएस फिफ्टी। पीसीएस फिफ्टी जैसे ही कूपन कोड यूज करेंगे, इस कूपन कोड के यूज करने से आपको पचास परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो एनसीईआरटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका एनसीईआरटी की बात करेंगे तो ये आपके बेसिक को तैयार कर देता है, कॉन्सेप्ट को क्लियर कर देता है, और जब जिसकी नींव मजबूत होती है उसका पिलर उतना अच्छा होता है। कोई बिल्डिंग अगर बहुत आलीशान, खूबसूरत, ऊंची, गगनचुंबी लग रही है तो उसको देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसकी नींव कमजोर होगी कि मजबूत होगी। उसके कह सकते हैं कि उसके दिखावे में भी, उसके बनावट में, उसके ऑरा में दिखा देता है, पता चल जाता है। वैसे ही आपकी जो तैयारी है उस तैयारी की पूरी न्यू एनसीईआरटी द्वारा निर्धारित की जाती है। हम लोगों ने एनसीईआरटी को बहुत कम दामों पर इसलिए शुरू किया है, बहुत बेहतर तरीके से, ताकि आप में से अधिकांश बच्चे अच्छे से उस क्लास को एंजॉय करें, पढ़ लें और पढ़ करके क्या करें, अपनी नींव को मजबूत करें। क्योंकि एनसीईआरटी सेल्फ स्टडी कुछ लोग करते हैं लेकिन वो आसान नहीं है। खासतौर से मैं ज्योग्राफी की अगर बात करूं तो ज्योग्राफी की एनसीईआरटी इतनी इंपॉर्टेंट है कि आपको एनसीईआरटी के अलावा केवल करंट बेस्ड चीजों को अच्छे से पढ़ लीजिए और एनसीईआरटी पढ़ लीजिए अच्छे से, आपको कहीं कुछ और करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ठीक है, इसके साथ हम देखेंगे कि इसको आप अलग-अलग भी ले सकते हैं। जैसे दस तक एनसीईआरटी केवल ले सकते हैं, उसके लिए हमारा आपको एग्जामपुर ऑफिशियल एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। एग्जामपुर ऑफिशियल एप्लीकेशन पर पीसीएस फिफ्टी कोड यूज करेंगे तो जो फीस आपकी यहां पर उनतालीस सौ निन्यानवे रुपए है, या उनतालीस सौ निन्यानवे रुपए की फीस कम हो जाएगी और घट करके यह उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए हो जाएगी। कितनी? उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए हो जाएगी। इसके साथ साथ दस तक यूपी पीसीएस भी आप लोगों का बैच चल रहा है, उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए इसकी फीस रखी गई है। पीसीएस फिफ्टी कोड का यूज करके यहां पर भी आप फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट ले सकते हैं। और पीसीएस जानते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है। पीसीएस में एसडीएम, डीएसपी, आरटीओ, बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है, आप बन सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ आप देखेंगे हमने आपको बताया हुआ था कि आप लोगों के लिए मिशन 1000 सिलेक्शन का चल रहा है। और एक चीज जिसकी चर्चा की थी, बाप रे बाप, ज्योग्राफी ऑप्शनल। तो ज्योग्राफी ऑप्शनल मैंने आपको बताया था कि ये क्या है बच्चे, जैसे कहते हैं ना कि डूबते को तिनके का सहारा, वैसे आईएएस में पीटी क्वालिफाई करने का सहारा कौन है? ऑप्शनल वैकल्पिक विषय ज्योग्राफी। क्योंकि जिसको ज्योग्राफी पर अच्छी कमांड है, इसका मतलब उसका एनवायरनमेंट तैयार, उसका ज्योग्राफी तैयार, 30 क्वेश्चन उसके हाथ में, उसके पिंजड़े में। इतना बड़ा कोई और सब्जेक्ट शायद ही कवर करता हो। कोई भी सब्जेक्ट हो 15-20 पे जाते जाते अपना दम तोड़ देता है, और ये 30-35 क्वेश्चन तक जाता है, और इसमें एग्रीकल्चर मिला देंगे तो और। ऐसे कंडीशन में आप देखेंगे कि ज्योग्राफी ऑप्शनल लिए हुए बच्चे प्रीलिम्स बड़े आराम से धड़ल्ले से उड़ा देते हैं। आपको करना यह है कि यदि आपको भूगोल वैकल्पिक विषय में इंटरेस्ट है तो हमारे ऑप्शनल की क्लासेज अभी एप्लीकेशन पर चल रही हैं, आप उसके लिए हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं, आप हमें मेल भी कर सकते हैं, हम आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। हमारी मेल आईडी है Uzair Exampur at the rate Gmail dot com, Uzair dot Exampur है, Uzair dot Exampur at the rate Gmail dot com. आपको मेल करना नहीं आता हो तो यूट्यूब पर जाएं, उसमें सीख लें कि कैसे मेल किया जाता है, वहां पर सर्च करेंगे कि मेल कैसे करते हैं, तो 2-4 मिनट की वीडियो आती है वो आपको सिखा देगी, फिर आप मेल कर सकते हैं, ठीक है। या किसी दोस्त यार से पूछ करके आप हमसे बात कर सकते हैं, जो भी डाउट है उसको क्लियर कर सकते हैं। बहुत मार्जिनल फी में आपको वैकल्पिक विषय प्रोवाइड किया जा रहा है। आप जो है हमारा एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करके उसे देख सकते हैं। तो अभी मैं तो आपको पेपर सेकंड पढ़ा रहा था, लेकिन मैं अब आप लोगों को इन्वायरमेंटल ज्योग्राफी यानी पर्यावरणीय भूगोल शुरू करने वाला हूं। तो बहुत डेप्थ में आप देख रहे हैं कि जीएस में आ, जो प्रीलिम्स के क्वेश्चन उसमें इन्वायरमेंट बहुत डेप्थ में जा रहा, तो उसी डेप्थ के अनुसार हम आपको इन्वायरमेंट भी पढ़ाएंगे ताकि आपके एग्जाम में उसका बेनिफिट लाभ मिल सके, ठीक है ना। तो आज के लिए फिर यहीं पर रखते हैं, मिलते हैं हम लोग कल, और आप लोगों को कर, कमेंट बॉक्स में जाकर के होमवर्क करके बताना है। मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।